चेंगवान जो याओ को लेकर ट्रेन से जा रही होती है, क्योंकि ट्रेन से जल्दी पहुँचा जा सकता था। अब याओ जिसने पहले कभी भी ट्रेन का सफ़र नहीं किया था, वह बिल्कुल भी अपने आप को संभाल नहीं पा रहा होता और चेंगवान भी उसे देखकर कह रही होती है कि आपको इस चीज़ को पकड़ना होगा, पर वह हैंडल को भी नहीं पकड़ रहा होता कि गिरने से बच जाए। अब चेंगवान भी उसको यह बात कहने के बाद अपनी बातें सुनाने लग जाती है कि मुझे सिर्फ़ एक तो चांस मिलना चाहिए ना, मैं दोबारा कभी भी ऐसी गलती नहीं करूँगी और बाकी मैं एक घंटे में आपको सिटी में पहुँचा भी दूँगी। यहाँ ट्रेन से उतरने के बाद हमें साइकिल लेनी होगी। यह सुनते साथ ही याओ कहने लगता है कि जिस क्लाइंट से मैं मिलने के लिए जा रहा हूँ, अगर वो मुझे इस हालत में देखेगा तो मेरे बारे में क्या सोचेगा। तो चेंग कहने लगती है कि हम साइकिल को पहले ही पार्क कर देंगे ताकि वो आपको ना देख पाए। पर अभी भी चेंगमान सिर्फ़ अपनी बात कर रही होती है। तो या उसे कहने लगता है कि अगर मैं वहाँ पर एक घंटे में पहुँच जाता हूँ तो तुम्हारी बात सुनूँगा और तुम्हें टाइम भी दूँगा। अब ये भी सोच लेती है कि एक घंटे में पहुँचा कर रहूँगी। जैसे ही ट्रेन से ये लोग उतरते हैं तो दोनों ही एक एक साइकिल ले लेते हैं और फाइनली अपनी डेस्टिनेशन पर पहुँच जाते हैं। वहाँ पर पहुँचने के बाद चेंगवान उसे अपना मोबाइल दिखाते हुए कहती है कि 45 मिनट में हम यहाँ पहुँच चुके हैं, अब आपको मुझे 10 मिनट देनी होगी ताकि आप मेरी बात सुन पाए और सोच पाए कि मुझे वापस रखना है या नहीं रखना। यह बात कहने के बाद उसकी एक एक चीज़ उसे वापस दे रही होती है, जो भी वो याऊ की चीज़ें अपने साथ लेकर आई हुई थी, यहाँ तक कि उसको एक बुक भी देती है। अब वो अपनी सारी चीज़ें ले तो लेता है, पर याऊ उसे कहने लगता है कि मुझे मिस्टर सिंह से मिलना था, पर अब मैं जब यहाँ पर हूँ तो मिस्टर सी कंपनी में आए होंगे, तो मेरी सेक्रेटरी बनकर उससे मिल लेना, क्योंकि अभी तक मेरी कोई भी सेक्रेटरी नहीं है, तो तुम्हें मेरे लिए काम करना होगा, फिर मैं तुम्हारे बारे में सोचूँगा। अब ये बात सुनते ही टेंगवान तो फौरन से मान जाती है कि हाँ हाँ ठीक है। अब ये वापस घर पर आ चुकी थी और जैसे घर पर आकर मोबाइल यूज़ कर रही होती है तो इसकी मोम बगैर नो किए रूप में आ जाती है और आकर पूछने लगती है कि क्या तुमने सिंचाई से अभी तक बात की या नहीं की। तो चेंगवान कहने लगती है कि मोम मैं बात कर लूँगी, वो भी बिज़ी होता है और मैं भी काम में बिज़ी होती हूँ, तो मैं बात करने का कम ही टाइम मिलता है, पर फिर भी आपके लिए बात करूँगी। तो उसकी मोम ये बात सुनने के बाद उसके पास से तो आ जाती है और जब अपने रूम में आती है तो वहाँ पर चेंगवान के डैड उनसे कहने लगते हैं कि तुम्हें अपनी बेटी की रिलेशनशिप को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, जहाँ पर तुम्हारी बेटी खुश हो वहीं पर वो खुश रहेगी और तुम दो प्यार करने वालों को अलग नहीं कर सकती हो, ये नहीं कर सकते हो कि उसे ब्रेकअप कर लेना चाहिए। तो वो कहने लगती है कि मैं क्यों नहीं कर सकती, मैं आखिर उसकी माँ हूँ, मुझे उसकी टेंशन होती है तो वो अच्छी लाइफ गुजारे, जो मैंने गलती की उसे वो गलती नहीं करने दूँगी। मेरी आपसे शादी हो गई और मुझे क्या मिला, कुछ नहीं मिला। क्या मैं चाहती हूँ मेरी बेटी के पास अपना इतना प्यारा घर हो और साथ में कार्स वगैरह भी हो और वही अपनी लाइफ में बहुत ज्यादा खुश हो और अमीर भी हो, बस मेरी इतनी तो ख्वाहिश है। और जिस लड़के को वो पसंद करके बैठी है उसके पास तो कुछ भी नहीं है। ये सब बातें करके तो उसने उसके डैड को ही चुप करवा दिया था और वैसे ही उनके सटर में दर्द होने लग जाता है। ये देखते साथ ही उन्हें तो फिक्र होने लग जाती है और कहने लगती है कि क्या पुरानी दर्द वापस आ गई है। यह कहकर उनकी मालिश करना स्टार्ट कर देती है। और चेंगमैन जो कह रही होती है कि सिंचाई कल डिनर के लिए आ रहा है, तो आगे से बताता है कि मैं काम में बिजी हूँ, पर फिर भी मैं जैसे रात में फ्री होऊँगा तो डिनर के लिए आ जाऊँगा। ये मैसेज देखते साथ खुश हो जाती है। फाइनली उसकी माँ मुझसे खुश हो जाएगी। उसका बॉयफ्रेंड डिनर करने के लिए घर आ रहा है और इधर हमें सिंचाई दिखाया जाता है जो अपने डैड का ड्राइवर बना हुआ था और डैड को काम के लिए लेकर जा रहा होता है और डैड डेनिस से कॉल पर बात कर रहे होते हैं और उससे कुछ चीजों के बारे में पूछ रहे होते हैं। पर डेनिस कोई ना कोई बहाना लगाकर उसकी कॉल जब कट करता है तो मिस्टर सीन को उस पर बहुत गुस्सा आ रहा होता है और कहने लगते हैं कि किसी पर यकीन नहीं करना चाहिए। तो सिंचाई भी कहने लगता है कि हाँ किसी पर भी अंधा यकीन नहीं करना चाहिए। तो उसके डैड कहते हैं कि क्या मैं तुम पर कर सकता हूँ? तो वो कहता है कि मैंने कब बोला कि मुझ पर कर सकते हैं और मैं आपके साथ अंदर नहीं जाऊंगा, मैं बाहर ही रहकर कार में आपका वेट करूंगा। वो कहते हैं कि अच्छा तुम्हें ड्राइवर बनाकर मैं अपने साथ क्यों लेकर आया हूँ ताकि मैं तुम्हें अंदर ले जाऊँ अपने साथ काम के लिए, इस तरह मैं तुम्हें बाहर तो नहीं छोड़ने वाला और अब मैं तुम्हारी ना नहीं सुनूंगा। ये कहकर उसको अपने साथ ले आते हैं। यहाँ पर सिंचाई ने तो मास्क लगा लिया था। उसके डैड पूछने लगते हैं कि तुमने मास्क क्यों लगा लिया? तो कहने लगता है कि मुझे कोल्ड हुआ है ना, तो मैं नहीं चाहता कि किसी और को मुझसे हो जाए, बस इसलिए मैंने लगाया हुआ है। अब इसी तरह डैड के पीछे पीछे उनके साथ तो जा रहा होता है पर रास्ते में वॉशरूम का बहाना करके वहाँ से चला जाता है। अब उसके डैड अकेले मीटिंग रूम में जाते हैं। वहाँ पर जाकर मिस्टर याओ के आने का वेट कर रहे होते हैं पर मिस्टर याओ की जगह जेंगवान आती है जो उसके आज के दिन के लिए सेक्रेटरी बनी हुई थी और आकर बताती है कि मिस्टर याओ आपसे नहीं मिल पाएंगे और उन्होंने पर्सनली मुझे भेजा है ताकि मैं आपसे आकर सॉरी कर पाऊँ। एक काम से उन्हें काम आ गया था जिसकी वजह से वह नहीं आ पाए। बाकी अगर आपने कुछ भी कहना हो तो आप मुझे कह सकते हैं, मैं आपका मैसेज उन्हें दे दूंगी। और इधर हमें सिंचाई को दिखाया जाता है जो अब वॉशरूम से बाहर आ चुका था और बाहर आने के बाद अपना मुंह छुपाकर हर जगह से गुजरते हुए आ रहा होता है क्योंकि उसे पता होता है कि कहीं पर भी चेंगवान मिल सकती है। और जैसे ही वह मीटिंग रूम के बाहर आता है तो चेंगवान यहीं पर होती है, जिसे देखते साथ ही वह अपना फेस दूसरी तरफ करके वहाँ से जाने वाला होता है। वैसे ही उसके डैड उसे रोक लेते हैं और कहते हैं कि यहाँ आओ। यह कहकर मिस्टर याओ के सेक्रेटरी मतलब चेंगवान से मिलाते हैं और बताते हैं कि यह मेरा बेटा सिंचाई है। अब सिंचाई का नाम सुनते ही वह जल्दी से सिंचाई की तरफ देखने लगती है क्योंकि मास्क की वजह से उसने पहले उस पर नोट नहीं किया था कि यह कौन है। और सिंचाई भी इसके सामने अपना मास्क उतार देता है। यह देख के तो वह शौक होकर इसे इसके नेम से बुलाती है।